Hey everyone, welcome to Brains की बात। और आज मैं फिर से बिजोयन आ गया हूँ और एक वेब सीरीज़ लेके जो 2 दिन हुआ बस रिलीज़ किया है, मतलब कल ही रिलीज़ किया है। ये बेसिकली TVF का वेब सीरीज़ है, लेकिन अभी सोनी लिव का जो ऐप है उसमें आप देख सकते हैं। कुछ दिनों में ये TVF के ऐप में भी आ जाएगा। बेसिकली मैंने आज देखा नहीं, आज भी आ जा सकता है, तो गो चेक योरसेल्फ। तो ये जो सीरीज़ है इसका नाम है Gullak. लास्ट ईयर TVF का और एक वेब सीरीज़ आया था जिसका नाम था Yeh Meri Family, जिन लोगों को आप लोगों ने सबने बहुत प्यार दिया था और ये सबका प्यारा एक शो था जहाँ पर दिखाया गया था कि 90s का किड्स का ज़िंदगी कैसे होता था। मतलब हम लोग जो 90s में पैदा हुआ है या लेट 80s में पैदा हुए हैं, तो वो लोग कैसे बड़े हुए हैं, हम लोग के टाइम पे माहौल कैसा था, कैसे बचपना थे हम लोगों के। तो इसमें दिखाया गया है कि अभी मिडिल क्लास फैमिली में हम लोग कैसे बिलोंग करते हैं, कैसे बड़े होते हैं, हर एक शौक पूरा करना कितना टफ होता है। बहुत ही अच्छा लगा मुझे Gullak, मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ क्योंकि मैं अभी देख के उठा हुआ एंड मुझे बहुत अच्छा लगा कि मतलब आप फील कर सकते हो, जैसे अब Yeh Meri Family देख के फील कर सकते थे, वैसे ये देख के भी थोड़ा फील तो आपको आएगा कि अगर आप सच में मिडिल क्लास फैमिली से हो, कोई भी चीज़ पापा से मांगने से डरते हो या फिर आप इसीलिए नहीं मांगते हो कि चलो पापा भी कहाँ से लाएंगे इतनी महंगी चीज़, या फिर मम्मी से डांट खाते हो सुबह उठते उठते, तो आप भी रिलेट कर सकते हो। मैं बहुत कुछ बोल चुका हूँ, तो शुरू करते हैं। जहाँ पर IDMA 2019 में बेस्ट बेंचमार्क कंटेंट या ब्रांडेड कंटेंट का सब कैटेगरी में Yeh Meri Family, TVF का Yeh Meri Family को गोल्ड मेडल मिला, वहीं पे TVF इस साल लेके आया Gullak. और Gullak का जो डायरेक्टर है अमृत राज गुप्ता है, और ज़्यादा वक्त का भी नहीं है, बस 5 एपिसोड 20-20 मिनट करके। और Gullak का राइटर है निखिल विजय। निखिल विजय को पहले हम बहुत सारा TVF के सीरीज़ में एक्टिंग करते हुए देखे हैं, बहुत फनी भी है वो, तो उनका ही लिखा हुआ है ये, निखिल विजय का लिखा हुआ है Gullak. इस वेब सीरीज़ का कास्ट ज़्यादा बड़ा नहीं है। इधर दिखा रहा है कि एक मिडिल क्लास फैमिली है जो अपने घर में रहते हैं, पापा है, मम्मी है, बड़ा बेटे है और छोटा बेटा है, और इन लोगों का ज़िंदगी का स्टोरी टेलिंग कर रहा है Gullak. आपके सभी के घर में बचपन आज के दिन में कम होता है, लेकिन हमारे ज़माने में भी था कि मम्मी रखती थी गुल्लक में, पापा रखते थे, मैं भी रखता था, और कहीं स्पेशल ओकेशन में वो तोड़ा जाता था, लेते थे। तो वैसे ही दिखा रहा है कि घर में हर किसी का एक गुल्लक है और ये मिडिल क्लास ज़िंदगी का जो कहानी है वो बयां कर रहा है gullak। तो इधर gullak स्टोरी टेलर है। ये gullak का जो वॉइस है ये दिया है Shivankit Singh Parihar ने। इनको भी हमने बहुत सारा TVF web series में देख चुके हैं। इसके सिवा पापा की भूमिका में है Jameel Khan, मम्मी Geetanjali Kulkarni, बड़ा बेटा अन्नू Vaibhav Raj Gupta और छोटा बेटा अमन Harsh Mayar, इन लोगों ने प्ले किया है। और एक कैरेक्टर है बिट्टू की मम्मी बोल के, उनका जो रोल है वो Sunita Rajwar ने किया है। देखिए, कहानी ज़्यादा कुछ बयां करने का है नहीं, क्योंकि कहानी बोले तो इतना ही है कि एक मिडिल क्लास फैमिली में मम्मी का तबीयत बिगड़ जाए तो क्या हो सकता है, घर बनाने का या घर रिकॉन्स्ट्रक्ट करने का खर्चा ज़्यादा हो जाए तो रुक जा सकता है, एक स्कूटी भी खरीदना कितना मुश्किल हो जाता है, और सपना देखना और उसे पूरा करने का बीच का फ़र्क समझ में आता है। बड़ा भाई छोटा भाई एक दूसरे से लड़ते भी खूब है, लेकिन प्यार भी खूब है। छोटा भाई मार तो खा लेता है, लेकिन फिर भी बड़ा भाई का सिगरेट खाने का सीक्रेट किसी को नहीं बताता। तो मिडिल क्लास फैमिली जैसे चलता है वैसे ही है इस कहानी का मुद्दा, और इन सब के बीच का है gullak जो पूरा कहानी बयां कर रही है, मैं बता चुका हूँ। मैं सजेस्ट करूँगा हर कोई सुनने से ज़्यादा ये सीरीज़ देखने में टाइम दे तो अच्छा है। शायद आप भी मेरे तरह रिलेट कर पाओ कि मिडिल क्लास ज़िंदगी कैसा है। और मम्मी पापा की भूमिका और बच्चों का भूमिका भी बहुत अच्छे से निभाया हर एक्टर ने। और जो बोला था बिट्टू की मम्मी की कैरेक्टर, वो भी आप लोग आपके नेबर से देख सकते हो कि आपके नेबर में कोई ना कोई तो ऐसा होगा ना कि जो ऊट पटांग सी मोहल्ले की खबर आपको देखने आएगा और उनके हरकतें भी होंगे ऊट पटांग। तो वही रोल निभाया है बिट्टू की मम्मी ने इधर, वो भी मैं तो रिलेट कर पाया कि हाँ ऐसा होता है। तो you should go watch. मेरे लिए मैं तो इस शो को 10 में 8 दूंगा क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा रिलेट कर पाया। आप भी बोलिए आपको कैसा लगा है। मैं और एक बार कहूँगा TVF को कि आप ज़िंदगी को जोड़ते हो आपके वेब सीरीज़ों से। So please be connected with us, subscribe. आप लोगों के लिए हम लोग करते हैं, आप सब्सक्राइब करेंगे, आप देखेंगे, आप सुनेंगे तो ही हमें अच्छा ज़्यादा लगेगा। Press the bell icon for get notified of every video. Thank you guys.